अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारी सर्वोच्च अदालत है, मैं Supreme Court की बात कर रहा हूं, और एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है और 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं ना, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। तो इसके द्वारा चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर एक फैसला सुनाया गया है। और अभी तक आप देखते थे कि सरकार क्या करती थी कि चुनाव आयुक्तों को नामित करती थी, उसके बाद राष्ट्रपति साहब के पास भेज देती थी और राष्ट्रपति चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कर देता था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इसकी निष्पक्षता पर बहुत सारे सवाल खड़े किए जा रहे थे और Supreme Court में कई याचिकाएं भी दायर की गई थी। और आज भी आप देखिए, हमें किसी पर भरोसा हो या ना हो, Supreme Court पर हमें भरोसा रहता है। और अगर आप सोचिए कि चुनाव आयोग से, चुनाव प्रक्रिया पर से भरोसा अगर उठ जाए जनता का, तो लोग वोट डालने ही नहीं जाएंगे, और जब वोट डालने ही नहीं जाएंगे तो कोई मतलब ही नहीं रहेगा लोकतंत्र कहने का। तो इस फैसले के बारे में भी हम लोग विस्तार कर, से बात करेंगे और अभी तक चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कैसे होती थी उसके बारे में भी बात करेंगे। और भारत सरकार के साथ तो वही हुआ कि वो कह रहा था कि जो न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है ना कॉलेजियम व्यवस्था के तहत, उसमें हमें शामिल करिए। तो उसके हाथ से आप देखिए ना तो उसे वो मिला, लेकिन जो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में उसका हाथ होता था वो भी छीन लिया गया है। तो कुछ पिक्चर्स आप लोग देख रहे हैं निर्वाचन आयोग की, और आप देखते हैं कि ये आपका Supreme Court. और भारत में जो लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, इनके चुनाव की देखभाल भारतीय निर्वाचन आयोग करता है। और बाकी आप लोग देखते हैं कि आपको याद होगा कि जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं, जैसे सरपंच का हो गया, प्रधान का हो गया, फिर चाहे आप देखिए कि नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए हर राज्य में उनका चुनाव आयोग होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग आप लोगों ने सुना होगा, तो वो देखभाल करता है इसकी। तो सर्वोच्च न्यायालय के पांच न्यायाधीशों की पीठ ने सर्वसम्मति से यह फैसला सुनाया है। अब ये याद रखिए, संविधान पीठ आप लोग सुनते हैं ना, तो जिसमें पांच न्यायाधीशों की पीठ रहती है ना, उसे संविधान पीठ कह देते हैं आप लोग। और पांच न्यायाधीश क्यों लिए जाते हैं, सात क्यों लिए जाते हैं, नौ क्यों लिए जाते हैं, ग्यारह क्यों लिए जाते हैं, तेरह क्यों लिए जाते हैं, यानी कि विषम संख्या क्यों रखी जाती है, ये सवाल भी आप लोगों के दिमाग में आता है।
तो मान लीजिए पाँच की जगह अगर छह होते और मान लीजिए तीन इसके पक्ष में होते, तीन इसके विपक्ष में होते, तो कोई रिजल्ट भी ना निकलता। तो इसलिए आप देखते हैं कि चलिए मान लेते हैं कि तीन इसके पक्ष में होंगे तो दो तो इसके विपक्ष में होंगे, या दो इसके पक्ष में होंगे तो तीन तो इसके विपक्ष में होंगे, कोई तो रिजल्ट निकलेगा ना। तो इसलिए आप देखते हैं कि विषम संख्या एक तरह से रखी जाती है। और मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति प्रधानमंत्री, लोकसभा की में विपक्ष का नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश की एक समिति की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। कहने का मतलब सीधा सा यह है कि अब जो चुनाव आयुक्त, जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं, उनकी नियुक्ति एक समिति की सिफारिश पर की जाएगी और इस समिति में, इस कमेटी में आपके प्रधानमंत्री साहब शामिल होंगे, लोकसभा में विपक्ष का नेता शामिल होगा और भारत के मुख्य न्यायाधीश शामिल होंगे इसमें। ठीक है, इन तीन लोगों का नाम इसमें लिया गया है और ये नाम आप देखेंगे राष्ट्रपति साहब को भेजेंगे, राष्ट्रपति उसकी नियुक्ति करेगा। और यहाँ एक बात और याद रखिएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अभी 2014 में लोकसभा चुनाव हुए थे, 2019 में लोकसभा चुनाव हुए थे, तो किसी भी पार्टी के पास विपक्ष का नेता बनने के लिए जितनी सीटें रखी गई हैं, 10% सीटें भी नहीं उपलब्ध हैं। तो यदि विपक्ष का नेता उपलब्ध ना हो तो लोकसभा में जो सबसे अधिक जनप्रतिनिधियों वाली विपक्षी दल होगी ना, उसके मुखिया इस समिति के सदस्य रहेंगे। अभी आप लोग देखेंगे जैसे कांग्रेस के पास सबसे ज्यादा है तो कांग्रेस इसमें विपक्षी दल का की भूमिका निभाएगा। सर्वोच्च न्यायालय का फैसला, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि ईसीआई यानी कि election commission of india की नियुक्ति पर संविधान सभा की बहस से स्पष्ट होता है कि सभी सदस्यों का स्पष्ट मत था कि चुनाव एक स्वतंत्र आयोग द्वारा आयोजित किए जाने चाहिए। और आप देखते हैं कि तभी तो हमारी निष्पक्षता भी रहेगी, हमें भरोसा भी रहेगा। और इसके अतिरिक्त संसद द्वारा इस संबंध में स्थापित किसी भी कानून की शर्तों के अधीन वाक्यांश का उद्देश्यपूर्ण समावेश इंगित करता है और संविधान सभा ने संसद द्वारा भारतीय निर्वाचन आयोग की नियुक्तियों को नियंत्रित करने के लिए मानकों को स्थापित करने की परिकल्पना की थी। आमतौर पर न्यायालय विशेष विधायी शक्तियों के मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, परंतु संविधान के संदर्भ में विधायिका की निष्क्रियता और उससे उत्पन्न शून्यता को देखते हुए न्यायालय को निश्चित रूप से हस्तक्षेप करना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि सबसे सर्वोच्च हमारी सर्वोच्च क्या है, न्यायालय ही है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों को हटाए जाने की प्रक्रिया समान होनी चाहिए अथवा नहीं के सवाल पर सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि यह एक समान नहीं हो सकती है, क्योंकि मुख्य निर्वाचन आयुक्त का दर्जा विशेष होता है और उसके बिना अनुच्छेद 324 की सक्रियता काफी प्रभावित हो सकती है। और देखिए अनुच्छेद अगर 324 की बात करें ना तो ये आप देखेंगे चुनाव आयोग की स्थापना की बात करता है, election commission of india की। और आप देखते हैं कि इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 में हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसके पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन थे।
सर्वोच्च न्यायालय ने चुनाव आयोग, स्थायी सचिवालय के वित्त पोषण, भारत के समेकित कोष पर खर्च किए जाने वाले वित्त की आवश्यकता के सवाल को सरकार के निर्णय के लिए छोड़ दिया है। और इस पर आप देखेंगे सरकार ने क्या कहा है। सरकार के अनुसार ऐसे कानून के अभाव में राष्ट्रपति के पास संवैधानिक शक्तियाँ होती हैं और सरकार ने न्यायालय से न्यायिक संयम बनाने, बनाए रखने का अनुरोध किया है। और आप देखें कि राष्ट्रपति के पास ज्यादा हमारे देश में कोई शक्तियाँ नहीं होती हैं। एक तो आप लोग उसके चुनाव की प्रक्रिया देख लेंगे ना तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। देखिए उसके चुनाव में आप देखेंगे हमारे देश में जो विधानसभा सदस्य हैं, राज्यसभा सदस्य हैं, लोकसभा सदस्य हैं, निर्वाचित सदस्य हैं जो वही भाग लेते हैं। और अभी जैसे वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनी है, तो ये आप लोग कहिए भली कि भारत की राष्ट्रपति हैं, लेकिन इन्हें चुनाव किसने जिताया? भारतीय जनता पार्टी ने, मोदी साहब की पार्टी ने। और आप देखिए अगर मोदी साहब कोई निर्णय लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इतनी ताकत रख पाएँगे राष्ट्रपति साहिबा कि उनके उनके निर्णय को पलट दें या उन्होंने जो नाम सुझाए हैं उसे हटा दें। ठीक है। और चुनौतियों की अगर हम लोग बात करें तो जैसा कि संविधान संसद को ईसीई की नियुक्ति पर कोई भी कानून बनाने की शक्ति प्रदान करता है, अर्थात इस मुद्दे पर सर्वोच्च न्यायालय का फैसला शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत को चुनौती देता है। हालाँकि सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि यह निर्णय संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के अधीन होगा और जिसका अर्थ है कि संसद इसे पूर्व पूर्ववत करने हेतु एक कानून बना सकती है। और एक अन्य दृष्टिकोण यह भी कि इस विषय में संसद द्वारा कोई कानून पारित नहीं किया गया, अतः न्यायालय को संवैधानिक शून्य को भरने के हेतु कदम उठाना चाहिए। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और हमारे संविधान की बात होती तो आप सभी जानते हैं कि हमारे भीमराव अंबेडकर संविधान के जनक कहे जाते हैं, पिता कहे जाते हैं। और छब्बीस जन छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास में कुछ प्रावधानों के साथ संविधान आपका लागू चुका था। और आप देखते हैं कि 26 जनवरी 1950 में पूरी तरह से आपका संविधान लागू हो चुका था। ईसीआई यानी कि भारतीय निर्वाचन आयोग में नियुक्ति होती जो मौजूदा प्रावधान था, ये भी देख लीजिए। संवैधानिक प्रावधान, तो भारतीय संविधान का भाग अगर आप लोग 15 देखें तो अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक यह चुनाव से चुनावों से संबंधित है और इन मामलों के लिए एक आयोग की स्थापना की गई है। और election commission of india की अगर संरचना देखें तो मूल रूप से आयोग में केवल एक मुख्य चुनाव आयुक्त था, लेकिन चुनाव आयुक्त संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के बाद इसे बहुसदस्यीय निकाय बना दिया था। और अभी वर्तमान में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है, दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। अनुच्छेद 324 के अनुसार election commission of india और कोई अतिरिक्त चुनाव आयुक्त जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और कोई अतिरिक्त चुनाव आयुक्त जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर नियुक्त कर सक, कर सकता है, चुनाव आयोग में शामिल होंगे। ठीक है। और नियुक्ति की प्रक्रिया अगर आप लोग देखें तो अनुच्छेद 324 दो इस संबंध में संसद द्वारा पारित किसी भी कानून के प्रावधानों के अधीन राष्ट्रपति द्वारा चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की जाएगी। अगर एक कानून, एक लाइन में अगर आपसे सवाल पूछे कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करते हैं। कानून मंत्री द्वारा प्रधानमंत्री के विचार हेतु उपयुक्त उम्मीदवारों की सिफारिश की जाती है और नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और राष्ट्रपति चुनाव आयुक्तों की सेवा संबंधी शर्तों और कार्यावधि का निर्धारण करता है और इनका सामान्यतः कार्यकाल आप देखेंगे छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो, रखी गई है। यहाँ छह वर्ष पैंसठ वर्ष में भी आप लोग कंफ्यूज हो जाते होंगे। मान लीजिए कि अगर आप लोग पचास साल के हैं और आपकी चुनाव आयुक्त बना दिया जाता है आपको, तो आप देखेंगे जब छह साल आप लोग जब तय करेंगे तो छप्पन साल के हो जाएंगे। लेकिन आप मान लीजिए कि आपकी उम्र बासठ साल है और आपको चुनाव आयुक्त बना दिया जाता है, तो आप देखेंगे पैंसठ साल तीन साल बाद हो जाएगी। समझ रहे हैं आप लोग? तो तीन साल बाद आपको छोड़ना होगा पद, ये कहा जाता है। और निष्कासन की बात करें तो वह कभी भी इस्तीफा दे सकता है चुनाव आयुक्त, और का, या कार्यकाल समाप्त होने से पहले उसे हटाया भी जा सकता है। और चुनाव आयुक्तों को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के समान माध्यम से ही पद से हटाया जा सकता है। और चुनाव आयुक्तों की सिफारिश के बिना किसी अन्य निर्वाचन आयुक्त को नहीं हटाया जा सकता है, जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। तो ये कहानी है आपके चुनाव आयोग की। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए। इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, या कुछ भी आप लोग कर रहे हो, ठीक है। अगर कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग नीचे जरूर भेजिएगा।